है लो दोस्तों नौश्कार में हुद रवी खरकाटे और मेरा यूटीब चैनल मेकनिक ग्यान में आप सब लोग कर सवगत है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं असोक लिलेड एल इंजन 412 का पंप कैसा फिटिंग करते हैं किस टाइमिंग पे फिटिंग करते हैं तो दोस्तों वीडियो का लाश्ट तक देखते रही है और यह 412 का पार्ट 3 वीडियो है और इसके बाद हम लेकर आएंगे पार्ट 4 जिसमें हम टाइप इट सेटिंग का दिखाएंगे दोस्तों हमने अपने चैनल पे 136 वीडियो अप्लोट किया है मेकनिकल से रि सबसे वीडियो पहले पाने के लिए तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों देख सकते हैं या फ्लाइबिल के उपर आई एंजी एटी लिखा हुआ है हमने इंजन को घुमा कर आई एंजी एटी पर ले आया है और एटीन का मतलब होता है एटी डिग्री पिस्टन टॉप से डाउन होना चीए एक नंबर और छे नंबर पिस्टन देख सकते हैं एटीन आई एंजी एटीन तो अठारा डिग्री टॉप से पिस्टन डाउन है उसके बाद दोस्तों पंप हम जब भी फिटेंग करेंगे तो यह देख सकते हैं पंप का जो रोटर यह मार्क का दोनों लेबल एक होना चीए प्लस प्लेंजर टॉप पोजीशन पे होना चीए फर्स्ट प्लेंजर देख सकते हैं फर्स्ट प्लेंजर टॉप पोजीशन पे और यह मार्क एकुरे होना चाहिए और पिश्टन 18 डिग्री टॉप से डाउन होना चाहिए एक नमबर और छे नमबर पिश्टन और यह रहा फ्लाइविल का मार्क तो इस पोजिशन पर दोस्तों हमारा एक कुरेट हो जाएगा तो हमें अगर कुछ डाउट है तो हम एक बाप पुस्राड डाल कर देख लेते हैं कि एक नमबर और दो नमबर रॉकर जो है लेबल आ रहा है या नहीं आ रहा है तो उससे क्लियर हो जाएगा दोस्तों एक चीज और बता दें यह जो पंप का जो रोटर दीख रहा है सामने वाला जिस पर मार्क है इसको अगर उपर की तरफ करेंगे तो पंप अडवांस होगा और नीचे की तरफ रिटायर तो चलिए दोस्तों हम जाकर पुस्रोड देख लेते हैं कि फर्ष्ट और सेकेंड पुस्रोड दोनों लेबल में है या नहीं तो यह है दोनों फर्ष्ट और सेकेंड पुस्रोड और एक है थर्ड और एक है सिक्स यह थर्ड और सिक्स जो पुस्रोड है वो पूरा जाम रहेगा और एक नंबर दो नंबर फ्री रहेगा और ग्यारा नंबर थोड़ा हल्का फ्री रहेगा सिर्व पुस्रोड होने लाइक और बारा नंबर एक्तम जामोग तो दोस्तों एक बार हम देख लेत हैं यह देख सकते हैं दोनों एक्कुरेट एक्दम लेवल पर है दूसरा कि प्रिस्टन टीडी सी पर है तो दोस्तों आप पंप लगाना सीखी गए होंगे टाइमिंग कैसा मिलाते हो भी सीखी गयांगे अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक किजिए दोस्तों